नमस्कार, shashikantakirasoi में आपका स्वागत है। वे देखिए आज मैं क्या लेके आई हूँ, ट्रेडिशनल डिश जो हम इसको सफ़र में भी ले जा सकते हैं और दो तीन दिन आप इसको घर में भी रख सकते हैं। बिल्कुल मैं ऐसे ही ये बनाऊंगी। ये एकदम पूड़ी है और चाहे इसको मठरी बोलिए या पूड़ी बोलिए, बहुत ही टेस्टी बनती है ये और चार के साथ हम इसको खाते हैं। तो सब मैंने क्या किया है, इसमें एक कप गेहूं के आटे से बनी हुई, तो एक कप गेहूं का आटा लिया है मैंने ये इसमें, और इसमें दो बड़ा चम्मच सूजी ले लिया है। आ, मतलब जो चाय वाला खाने वाला होता है वो चार चम्मच सूजी डाली है और नमक डाल दिया है इसमें। और थोड़ा सा मैं इसमें जो है ये मैंने इसमें ये देखिए अजवाइन डाल दिया है, जिसको क्रश करके डालने से अच्छी इसमें खुशबू आती है, तो उसको मैंने क्रश करके अजवाइन को डाल दिया। अब इसके अंदर मैं इसमें ये सूखी वाली मेथी होती है ना, ये हमने प्रिजर्व करके रख रखी है, इसका वीडियो हमारे चैनल पर पड़ा है, आप जब चाहे देख लीजिए, मैंने पूरे पैकेट में बना के रखा हुआ है ये। और ये देखिए ये मैंने दो चम्मच इसमें deshi ghee डाल दिया है, यही चाय वाला चम्मच दो चम्मच इसके अंदर deshi ghee डाल दिया है। और ये गेहूं के आटे से बना हुआ नाश्ता इतना टेस्टी बनेगा कि आप इसको सफ़र में ले जाइए, चाहे घर में रख लीजिए, दो तीन दिन आराम से खाइए, बच्चों को टिफ़िन में दीजिए, बहुत ही टेस्टी बने। अब इसको थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक टाइट डो तैयार करेंगे और पानी थोड़ा ही थोड़ा डालिएगा, नहीं एकदम से गीला ना होने पर। अगर गलती से थोड़ा गीला भी हो जाए तो आप थोड़ा आटा इसमें बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से धीरे धीरे हम इसका ऐसे डो तैयार कर लेंगे अपना। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी Recipe कैसी लगती है। और इस तरह से मैं कर करके धीरे धीरे इस आटे को अपना गूँथ लेंगे, जैसे नॉर्मल हम लोग अपना आटा गूँथते पूड़ी का, बिल्कुल वैसे ही आटा इसका भी बनाएंगे। अभी देखिए आटा हो गया है, अभी इसको थोड़ी देर हमको रेस्ट पे रखना है, तो हल्का सा पानी डाल के और थोड़ा सा कर लेते हैं और फिर इसको हम बीस मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। तो थोड़ा सा पानी और लगा दिया और थोड़ा सा इसको इस तरह से कर दीजिए जिससे कि अंदर तक ये खूब अच्छे से फूल जाएगा, क्योंकि इसके अंदर सूजी पड़ी है तो उससे ही बहुत ही खस्ता भी बनता है और अच्छा भी बनता है। तो अब हम इसको बीस मिनट के लिए इसको प्लेट से ढक के रख देते हैं। ये देखिए बीस मिनट के लिए मैं इसको रख देती हूँ, बीस मिनट बाद फिर बनाती हूँ इसको। और इसके पहले फिर मैंने इधर क्या किया है, कढ़ाई रख ली, उसमें cooking oil डाल दिया। तो मैं हमेशा पूड़ी जो हूँ वो लोहे की कढ़ाई में ही बनाती हूँ, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में ज़्यादा अच्छी भी बनती है और सब्जियाँ भी बल्कि बनानी चाहिए इसमें। बीस मिनट हो गया है और देखिए मेरा आटा भी अच्छे से हो गया है। ये देखिए मैंने खोल दिया है और इसमें हल्का सा हाथ में घी लगा के और इसको थोड़ा सा बिल्कुल इस तरह से मिक्स कर लेते हैं और अच्छे से इसको डो एकदम चिकना बना लेते हैं इसका एकदम से। ये देखिए मैंने इस तरह से इसको चिकना बना लेंगे। तो ये इतना अच्छा नाश्ता बनता है आपको कि अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो भी ले जाएं इसको, और अगर आप घर में भी रख लें दो तीन दिन तो ख़राबी बिल्कुल नहीं होगी। और इस तरह देखिए ये करके अब मैं क्या करूँगी कि इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ काटूंगी। तो जैसे हम लोग अपनी छोटी-छोटी पूड़ियाँ बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही मैं बनाऊँगी। बहुत ही ईजी और सिंपल Recipe है, आप लोग सभी बनाते होंगे, लेकिन एक बार हमारे स्टाइल से ज़रूर बना कर देखिएगा कि ये कैसी टेस्ट में लगती है। क्योंकि इसमें जो मैंने dry methi पाउडर डाला है वो पाउडर आप बना के घर में रख लीजिए जब मेथी का सीज़न होता है तभी। तो मैंने इसका एक वीडियो अपने में डाल रखा है और उसी से मैं अपना पूरा बना के रख लेती हूँ मेथी।
तो हमारे पूरे साल जब मेथी नहीं मिलती है तो हम उसी से अपना नाश्ता भी बना सकते हैं या सब्ज़ी में आलू डालकर भी बना लेते हैं। इस तरह मैंने छोटी छोटी देखिए लोई काट ली है ये और ऐसे करके बेलूँगी। छोटी छोटी जैसे पूड़ियाँ बेलते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही बेलिए, ना पतली और ना मोटी, बीच की एकदम बेलेंगे हम लोग, क्योंकि बहुत पतली बेलेंगे तो कड़ी हो जाएगी, बहुत मोटी बेलेंगे तो उतनी अच्छी नहीं लगेगी। ये देखिए इस तरह से बेलिए जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, बिल्कुल इसी तरह से बेलिएगा अपनी। ये देखिए, अगर इसको लाइक भी करेंगे, शेयर भी कर दीजिएगा। ये देखिए इस तरह से मैं धीरे धीरे इसको एक एक करके सारी अपनी पूड़ियाँ बेल लूँगी। ये देखिए, ये बिल्कुल इसी तरह से बनाइएगा, बहुत ही अच्छी बनी थी ये हमारी। और इसको हम किसी अचार के साथ भी आप खा सकते हैं, पर मैं दिखाऊंगी आपको, पूरा वीडियो देखिएगा कि मैं किसके साथ इसको खाती हूँ घर में, या हमारे यहाँ लोग किस चीज़ से इसको खाना पसंद करते हैं। तो आप देखिए इधर मैंने cooking oil डाल दिया है और ये देखिए गर्म हो गया है। ये देखिए गर्म हो गया है ये अच्छे से। जब ये गर्म हो जाए तो हम अपनी एक एक पूड़ी इसमें डालते जाएंगे। ये देखिए, तो फ्लेम को बहुत तेज़ नहीं रखिए, मीडियम ही रखिए, क्योंकि ये थोड़ा धीरे धीरे सेकते तभी ये थोड़ी सी खस्ता बनती है। ये देखिए इस तरह से हम अपने एक एक करके पूड़ी निकाल लेंगे। इस तरह देखिए, और दूसरी भी डाल दी है मैंने। और पूड़ी को हमेशा जो है वो आप प्लेट में मत निकालिए, इसको किसी छलनी पर निकालिए, तो उससे क्या होता है कि ये सौगी नहीं होती है, ये एकदम से सॉफ्ट सी नहीं हो जाती है। तो ये दिखाती हूँ मैं कैसे किस पे निकालती हूँ, नहीं तो जो दूध ढकने वाली छलनी होती है उसको भी एक प्लेट के ऊपर रख के उसके ऊपर निकाल लीजिए। अगर ऐसी छलनी नहीं है तो उस तरह के पर भी आप कर सकते हैं। इस तरह से मैं धीरे धीरे ये अपनी पूड़ियाँ इस तरह से सेकती जाऊँगी। ये देखिए, ये देखिए बहुत ही अच्छी बनी थी ये, और आप भी बनाइएगा, आपको भी पसंद आएगी, घर में भी सबको पसंद आएगी। और बच्चों को तो खैर पसंद होती ही है, उनको तो ज़रूर ही आएगी। वो तो उसमें जैम भी लगा दीजिए तो भी पकड़ा दीजिए तो भी खा लेंगे। अगर वो अपने स्कूल जाना है तो उनको टिफ़िन में इसमें जैम लगा कर दे दीजिए इसको। पर ये देखिए मैंने इसमें मैंगो जैम खुद घर में बनाया है, वो भी लगा के आप दे सकते हैं। ये देखिए इस तरह से करके मैं अपनी पूड़ियाँ धीरे धीरे, देखिए कितनी बढ़िया करारी सी के ऊपर फूली हुई, कितनी अच्छी। इस तरह से मैं एक एक करके अपनी सेकती जाऊँगी। ये देखिए, ये देखिए मैं सब अपनी पूड़ियाँ इस तरह से सेकती जा रही हूँ। ये देखिए, ये देखिए सब ऐसे धीरे धीरे करके मैं अपनी साड़ियाँ सारी बना लूँगी। और ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है ना, खाने में भी उतनी अच्छी है, बहुत ही टेस्टी बनी हुई है ये। और ये देखिए इस तरह से कर लेंगे और ये अपनी पूड़ी निकालती जा रही हूँ मैं। ये देखिए इस तरह एक एक करके डाल दी जाएंगी और थोड़ा सा तिरछा कर लेंगे तो जो इसमें अगर ऑयल होगा वो भी निकल जाएगा, या इस तरह की छलनी हो तो उसके ऊपर रख लीजिए तो भी निकल जाएगा। तो ये देखिए, तो मैंने उस तरह से भी दिखा दिया आपको, इस छलनी में भी रख के दिखा दिया कि जो भी ऑयल इसमें ज़्यादा हो वो निकल जाता है। ये देखिए छलनी है मेरे पास है ना, मैं इसमें ही रखती हूँ, इससे ये सौगी नहीं होती है। अगर आपके पास ये नहीं हो तो जो दूध ढकने वाली होती है ना, उसको प्लेट के ऊपर रख के उस पर रख दीजिए। ये देखिए तो इसमें भी बिल्कुल सौगी नहीं होगी, ऐसी जैसी हमने बनाई है खस्ता वैसे ही खस्ता सी रहती है ये। ये देखिए ये मैंने अपनी सारी बना ली हैं, ये मैं आपको दिखा रही हूँ, बना के सर्व भी कर दी है। और मैंने देखिए किसके साथ सर्व करी है, ये मैंने ये जो मैंगो की मैंने जो ये चटनी बनाई है, ये जिसको आप लौंजी बोलते हैं, पर मैं घिस के बनाती हूँ इसको, तो ये बिल्कुल जैम हो जाता है एकदम। तो ये इसकी Recipe भी मेरे चैनल पर पड़ी हुई है, मैंगो की ये ये Recipe भी मैं ये घिस के बनाती हूँ कद्दूकस से, इसकी भी पड़ी है। और उधर नींबू का अचार, इसकी भी हमारे चैनल पर पड़ी हुई है। इसी दोनों चीज़ से ये बहुत ही टेस्टी लगती है, क्योंकि इससे अगर आप एक बार खा के देखिए ना, और हींग का अचार, उसकी भी Recipe मेरे चैनल पर है, उससे भी खा कर देखिए तो बहुत ही टेस्टी ये लगती है। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा हमारी तरह से, और पसंद आएगा तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, और चैनल सब्सक्राइब ना करिए हो तो करेंगे, और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करिएगा, कोई भी वीडियो आप तक पहुंच जाए। न्यू वीडियो का वेट करिएगा। Thanks for watching.